भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहे हैं कि आधा अधूरा ज्ञान विष के समान होता है, पूरा ज्ञान अमृत के समान होता है। तो आप लोगों से हाथ जोड़कर अनुरोध है कि वीडियो में अंत तक बन रहे, पसंद आए तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को पूरा देखें तभी सारी बातें समझ में आएगी। तो आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं घर के दरवाजे के बाहर पानी छिड़कने से क्या होता है, को अपने जीवन में चार कार्य करना है। अगर आप यह चार कार्य करते हैं तो आपके घर में लक्ष्मी हमेशा प्रसन्नता पूर्वक निभा सकते हैं। अच्छा, आपको यह भी बता दो कि लक्ष्मी जी प्रातः काल में जब पृथ्वी जब पृथ्वी पर भ्रमण करते हैं तो इस समय लक्ष्मी हमारे द्वार पर प्रवेश करें। इसके लिए आपको कुछ कार्य करना होगा। यह चार कार्य है। अगर आपने यह चार कार्य को किया तो लक्ष्मी जी आपके घर में प्रवेश कर जाती हैं। कौन कौन से चार काम है, क्या करना है, तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। अगर कलम हो तो आप लिख लीजिएगा। अगर आपके घर में भी अगर यह चार कार्य होते हो तो आपके घर लक्ष्मी जी हमेशा रहेंगे। अगर आपके घर में चार कार्य नहीं हुआ तो लक्ष्मी जी प्रवेश नहीं करेगी। आप तो कहते हैं सुबह सुबह माता लक्ष्मी संसार पारी ब्राह्मण करती हैं और साथ में चरित्र देवी भी जाते हैं, और जो इस सप्ताह है दोनों आएगी, लेकिन आपको किसके किस देवी को अंदर प्रवेश करना है या आप डिसाइड कर लेते हैं। तो मैं यह लक्ष्मी जी कहते हैं, यहाँ पर पूछा गया लक्ष्मी जी को कि आप कौन से घर में जाना चाहेंगे, और इसके परिदृश्य को पूछा कि आप कौन से घर में जाना चाहेंगे, तो लक्ष्मी जी ने चार बातें कहीं देखी। माया लक्ष्मी कैसे हैं, जिस घर में प्रातः काल में जिस घर में दरवाजे पर पानी छिड़का गया हो। आज कई घर में ऐसा देखा जाता है कि माता है सुबह सुबह उठकर घर के सफाई करते हैं और दरवाजे पर पानी डालते हैं कि कुछ जगहों पर तो तीन बाल्टी पानी डालते हैं, लेकिन ज्यादा संभावना हो तो आप केवल पानी चीता करके दरवाजा को पवित्र कर सकते हैं। मैया लक्ष्मी कहते हैं जिस घर में दरवाजे पर पानी चीता गया हो वहां मैं प्रवेश करूंगी, और जिस घर में दरवाजे पर सुबह पूजा करके दरवाजे पर दीपक जलाया गया हो, दीप प्रज्वलित किया गया हो, उसे घर में मैं बिना सोचे समझे प्रवेश करूंगी। और जिस घर में रंगोली बनाया गया, आप ज्यादा नहीं बना सकते तो थोड़ा सा टेबल स्वास्तिक ही बना लीजिए। जिस घर में रंगोली हो, जिस घर में दीपक जलता हुआ मिले, जिस घर में पानी एक्टिव आ गया हो, और जिस घर में कलश भरा हुआ कलश घर के दरवाजे पर रखा हो, दरवाजे पर आज भी गांव में जाओ के गांव के घरों में इस जगह और दोनों तरफ भरा हुआ कलश रखा जाता है। जिस घर में भरा हुआ घड़ा कलश रखा हो उसे घर में मैं बिना सोचे समझे ही प्रवेश कर जाऊंगी, माता लक्ष्मी कहते हैं। इसलिए आपको भी माता लक्ष्मी को खुश करना है, प्रसन्न करना है तो प्रातः काल में आप अपने घर में या सारा कार्य अवश्य करेगा। अगर ऐसा नहीं करेंगे दरिद्रता आएगी। दरिद्रता के भी और नियम हमारा नाच लक्ष्मी जी के कुछ नियम है तो देवी दरिद्रता के भी कुछ नियम है। दरिद्रता करती हैं कि जब लक्ष्मी जी के पीछे भी से में दरिद्रता आती है तो वह कहती है कि जिस घर में अगर दीपक जलता मिले तो वहां मैं नहीं जाऊंगी, जिस घर में सफाई मिले तो वहां मैं नहीं जाऊंगी, जिस घर में कलश भरा हुआ दरवाजे पर मिले तो वहां मैं नहीं जाऊंगी, जिस घर में रंगोली देखे तो वहां मैं नहीं जाऊंगी। लेकिन लक्ष्मी के चार नियम है, दरिद्रता के विचार नियम है। दरिद्रता कहते हैं कि घर में सुबह बहुत देर तक कंबल दान करके लोग सोए मिले हैं, लेते हुए दुष्कर्म उत्सव और शहर में रात का बर्तन सुबह तक देर लगा हो, जूठा बर्तन रखा हो तो उसे घर में दरिद्र आएगी। जिस घर में माताएं बहनें दिन में सोती हूँ उसे घर में दरिद्रता आएगी। जिस घर में लोग लड़ाई करते हुए, झगड़ा करते हुए, झूठ मक्खी मकोड़े मच्छर घूम रहा है, बिना पानी गंदगी है तो उसे घर में दरिद्रता आएगी ही आएगी, क्योंकि दर्द आंखों गंदगी ही पसंद है। लक्ष्मी जी को पवित्रता, स्वच्छता, शुद्धता, सौंदर्य यह पसंद है, इसलिए घर के माताएं यहाँ विशेष ध्यान दीजिएगा। आशा करते हैं कि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कमेंट में जय माता लक्ष्मी अवश्य लिखिएगा। तो फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। श्री शिवाय नमस्तुभ्य, राधे राधे।